हेलो स्टूडेंट्स, कल के चैप्टर में हमने समझा था कि Carbohydrate क्या है, इसकी प्राप्ति कहाँ से होती है, इसका संगठन क्या है और इसका वर्गीकरण किस प्रकार से किया जाता है। आज उसके हम Carbohydrate का हम रिमेनिंग पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे कि Carbohydrate का कार्य क्या है, इसका पाचन कैसे होता है और किस प्रकार कौन-कौन से एंजाइम्स उसे मदद करते हैं, अवशोषण किस प्रकार से होता है और इसकी Carbohydrate ki kami se क्या होता है और इसकी अधिकता से क्या होता है तथा ये हमें किन-किन स्रोतों से प्राप्त होता है और हमारी डेली रिक्वायरमेंट्स Carbohydrate की क्या होती है, इन सभी बातों का हम विस्तार पूर्वक डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले Carbohydrate के कार्बोज का क्या कार्य है। आप जानते हैं कि Carbohydrate को कार्बोज भी कहते हैं, तो कार्बोज हमारे लिए क्या काम करता है, ठीक है। इसका वर्गीकरण तो हमने समझा, लेकिन ये हमारे लिए क्या कर, करता है। तो मैंने पिछली क्लास में बताया था कि ये ऊर्जा प्रदान करने का सबसे बड़ा स्रोत है, मुख्य स्रोत है ऊर्जा प्रदान कर, करने का, हमें एनर्जी देने का। यह शरीर में ऊर्जा प्रदान करता है और यह शरीर की सभी क्रियाओं के लिए ऊष्मा और शक्ति प्रदान करता है। ऊर्जा मिलती है तभी तो हमें हमारे शरीर में गर्मी आती है और शक्ति मिलती है, जिससे हम कोई भी कार्य करने में सक्षम होते हैं। और आपको ये पता है कि ऊर्जा जब हम सो रहे होते हैं, विश्राम कर रहे होते हैं, तब भी हमारे शरीर में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हमारे पाच पाचन क्रिया चलती रहती है, हम सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, तो इस प्रकार इनमें भी ऊर्जा की खपत होती है, ठीक है। तो इन सभी कार्यों के लिए ऊर्जा हमें Carbohydrate से ही मिलती है। मुख्य हमारा जो स्रोत है ऊर्जा ऊर्जा प्राप्त करने का, वो कार्बो Carbohydrate ही है। एक ग्राम कार्बोज से 4.2 कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। ऊर्जा की प्राप्ति के लिए ग्लूकोज का सेवन किया जाता है। Carbohydrate जब हमारे शरीर में पचता है तो ये ग्लूकोज क्या है, मोनोसेकेराइड का फॉर्म है, है ना। ग्लूकोज के रूप में ही हमारे शरीर में ये रक्त में मिलता है, इस, इसीलिए ये इसका सबसे छोटा रूप ग्लूकोज ही है। इससे हमारी कोशिकाओं का सीधा संबंध होता है। यह अधिक मात्रा में सेवन कर लिया जाता तो, तो ये ग्लूकोज क्या है, ग्लाइकोजन के रूप में हमारे लीवर और मांसपेशियों में, हमारे मांसपेशियों और यकृत में जमा हो जाता है और जब शरीर को आवश्यकता होती है तो इसी से हमें ऊर्जा मिलती है। अतिरिक्त और बहुत ज़्यादा स्टोर हो जाता है तो हमारे त्वचा के नीचे चर्बी के रूप में यह जमा हो जाता है। दूसरा कार्य है प्रोटीन की बचत करना। Carbohydrate का दूसरा काम क्या है, यह प्रोटीन की बचत करता है। भोजन में Carbohydrate ki kami होने से प्रोटीन ऊर्जा देने का कार्य करने लगता है। कौन करने लगता है? प्रोटीन ऊर्जा देने का काम करने लगता है। तब प्रोटीन का जो मुख्य काम है कि हम हमारा विकास करना, शारीरिक और मानसिक विकास करना, तो वो काम अपना स्टॉक कर देता है और ऊर्जा देने का काम करने लगता है। क्योंकि हमारे खा जो आहार में Carbohydrate की कमी हो जाती है तो हमें प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्त करने होने लगती है है ना। तो तब हम जब हम प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्त करने की कोशिश करते हैं या मिल लेने लगते हैं तब हमारा शारीरिक और मानसिक विकास रुक जाता है। भोजन में Carbohydrate की प्राप्त पर्याप्त मात्रा रहने पर प्रोटीन की बचत होती है, ठीक है। तथा प्रोटीन की बचत जब होती है तो वो प्रोटीन कहाँ यूज़ होता है? वो प्रोटीन शरीर के निर्माण में, शारीरिक और मानसिक निर्माण में वह यूज़ होता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि Carbohydrate का पहला काम है ऊर्जा देना, दूसरा प्रोटीन का प्रोटीन की बचत करना। तीसरा वर्क देखेंगे Carbohydrate का क्या है, यह वसा के चयापचय में भी सहायक होता है। आहार में जब Carbohydrate की कमी होती है ना तो वसा का चयापचय नहीं होता है, फैट हमारे शरीर में पच नहीं पाता है और पूर्ण रूप फिर पूर्ण रूपेण कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में उसका कन्वर्ट कन्वर्सेशन नहीं हो पाता है। तो इस प्रकार वसा का बच हमारा वसा के चयापचय में मदद करता है। चौथा काम है Carbohydrate का, यह ग्लूकोज ग्लूकोज आवश्यक अमीनो एसिड के निर्माण में सहायक होता है। ग्लूकोज जो होता है मोनोसेकेराइड का जो फॉर्म होता है वो प्रोटीन में पाए जाने वाले अमीनो एसिड के निर्माण में सहायक होते हैं। दूधपान अवस्था में माँ के शरीर में जो ग्लूकोज होता है वो गैलेक्टोज का निर्माण करता है, ठीक है। इस प्रकार यह अमाइनो एसिड के निर्माण में भी सहायक होते हैं। Carbohydrate अमाइनो एसिड के निर्माण में सहायक होते हैं। Carbohydrate बड़ी आंत में विटामिन बी ग्रुप के कुछ विटामिन का संश्लेषण भी करते हैं, विटामिन के का निर्माण करते हैं, ठीक है। B carbohydrate vitamin B group के बी विटामिन बी में बहुत सारे विटामिन आते हैं तो उसके निर्माण में सहायक होते हैं और विटामिन के का संश्लेषण भी में भी सहायक होता है। विटामिन के क्या का मुख्य कार्य क्या है? हमारे शरीर में रक्त का थक्का जमाना। जब हम हमारे शरीर में चोट लग जाती है और रक्त बहने लगता है, खून बहने लगता है, तो विटामिन के में एक पदार्थ उपस्थित होता है, उसके कारण ही रक्त का थप थक्का जमता है। फाइब्रिन नाम का पदार्थ होता है जिसके कारण ही रक्त का थक्का जमता है, ठीक है। तो ये विटामिन बी के संश्लेषण में भी Carbohydrate मदद करते हैं। फिर छठा कार्य है, यह तापमान को स्थिर रखता है, इससे हमें ईंधन प्राप्त हो, ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है। माने मतलब हमारे शरीर को गर्मी प्रदान करता है, ठीक है। ठंडे जो शीतकाल में हमें अच्छी मात्रा में Carbohydrate लेना चाहिए जिससे हमें शरीर में ऊर्जा बनी रहती है, तापमान हमारा स्थिर रहता है। शारीरिक श्रम करने वाले व्यक्तियों को शीतकाल में शरीर गर्म गर्म रखने में भी इसकी आवश्यकता होती है, ठीक है। शरीर शरीर कैसे मतलब गर्म रहेगा? आपके त्वचा के नीचे ग्लाइकोजन के रूप में Carbohydrate संग्रहित रहता है। जब हम अधिक मात्रा में हमारे शरीर में Carbohydrate हम ले लेते हैं तो हमने पढ़ा है कि वो अधिक मात्रा में, आवश्यकता से अधिक मात्रा में क्या होता है तो स्टोर हो जाता है तो हमारे त्वचा में, स्किन के नीचे, यकृत में, है ना, लीवर में, हमारे मांसपेशियों में क्या हो जाता है। तो क्या करता है, जब हमारे स्किन के नीचे त्वचा थोड़ी मांसल होगी, चर्बी होगा, तभी तो हमें गर्मी मिलेगी, है ना? तब हमें गर्मी मिलेगी तो हमारे गर्मी हमारे शरीर में रहेगी तो हमारा ठंड से बचाव होगा। इसलिए शीतकाल में शरीर को गर्म रखने के लिए भी Carbohydrate की आवश्यकता होती है। और ये Carbohydrate क्या, जब वसा के साथ, फैट के साथ जब इसको पकाया जाता है तो यह हमें बहुत ही मतलब सेटिस्फाइड करते हैं। जब हम खाना खाते हैं ना तो हमें सेटिस्फेक्शन मिलती है। जैसे कि मान लो कि हम पुआ पकवान खा लेते हैं, कुछ पकवान वगैरह खाते हैं, तले भुने चीज़, तो हमें काफ़ी देर तक हम, हमारा पेट भरा हुआ महसूस होता है फैट के कारण। तो ये हमें Carbohydrate क्या करते हैं, वसा के साथ मिलकर हमें सेटिस्फाइड करते हैं, ठीक है। और मीठा भोजन उसमें भी Carbohydrate होता है, तो इसीलिए हमें सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो ये सब क्या Carbohydrate के काम हो गए। कौन कौन से काम हो गए Carbohydrate का? पहला तो हो गया कि हमें ऊर्जा प्रोवाइड कराता है, ऊर्जा प्रदान करता है, है ना, ऊर्जा प्रदान करता है हमें Carbohydrate. ऊर्जा देने के साथ साथ क्या कर रहा है, ऊर्जा दे रहा है। ऊर्जा देने के साथ साथ क्या कर रहा है, ये हमें प्रोटीन की बचत कर रहा है, ठीक है, प्रोटीन की बचत कर रहा है, वसा के चयापचय में सहायक है। फिर हमें हमारे शरीर में अमाइनो एसिड के संश्लेषण में भी सहायक है। फिर क्या करता है, विटामिन बी ग्रुप के आ, कुछ विटामिन का भी संश्लेषण करता है, विटामिन के के निर्माण में सहायक है। उसके बाद क्या काम करता है Carbohydrate, हमारे शरीर के तापमान को स्थिर रखता है और शरीर के गर्मी प्रदान करता है और हमें भोजन के उपरांत सेटिस्फेक्शन भी मिलता है Carbohydrate युक्त खाना खाने से, ठीक है। अब हम देखते हैं कि Carbohydrate का पाचन किस प्रकार से होता है, पाचन और अवशोषण कैसे होता है। Carbohydrate का पाचन, इसका पाचन मुख गुहा से होता है, बकल कैविटी से इसका पाचन होता है, यानी कि मुख से पाचन, Carbohydrate का पाचन मुख से होता है, ठीक है। मुख में क्या होता है, लार होता है, लार में टाई, जो सलाइवा होता है उसमें टाइलिन एंजाइम, टाइलिन एंजाइम पाया जाता है हमारे सलाइवा में, और जो कि स्टार्च के डेक्सट्रिन को माल्टोज में बदल देता है, ठीक है। स्टार्च के डेक्सट्रिन को माल्टोज में बदलता है और भोजन, तब जब भोजन फिर आमाशय स्टोमच में पहुंचता है, हमारे पेट में पहुंचता है, आमाशय में पहुंचने पर वहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, आमाशय रस होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करता है, इसके कुछ भाग को जलीय विश्लेषण, हाइड्रोलिसिस की क्रिया से जलीय विश्लेषण कर देता है। फिर भोजन कहाँ पहुँचता है, हमारे पेंक्रियाज में पहुँचता है। पेंक्रियाज में वहाँ पे एक एंजाइम होता है, एमाइलेज एंजाइम। पेंक्रियाज के एमाइलेज एंजाइम से मिलकर स्टार्च तथा डेक्सट्रिन को माल्टोज में बदल देता है। उसके बाद छोटी आंत में पहुँचता है हमारा भोजन, पच, जितना भी जो भी पच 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 के भोजन फिर छोटी आंत में पहुँचता है। छोटी आंत में वहाँ पे सुक्रेज एंजाइम होता है जो कि सुक्रोज को ग्लूकोज में बदल जाता है और लैक्टेज एंजाइम लैक्टोज को ग्लूकोज और गैलेक्टोज में बदल देता है। इस प्रकार हमारा Carbohydrate का पाचन होता है। एक बार और हम समझते हैं कि Carbohydrate ka pachan कहाँ से होता है। Carbohydrate ka pachan मुख से शुरू होता है। मुख में टाइलिन नामक एंजाइम होता है जो कि स्टार्च को डेक्सट्रिन और माल्टोज में बदल देता है। सबसे पहले मुख का जो टाइलिन एंजाइम है, मुख में बकल कैविटी में, वहाँ पे टाइलिन एंजाइम क्या करता है, स्टार्च और को डेक्सट्रिन और माल्टोज में बदल देता है, ठीक है। उसके बाद भोजन कहाँ पहुँचता है, हमारे पेट में पहुँचता है, आमाशय में पहुँचता है, ठीक है। वहाँ पे आमाशय रस होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसके कुछ भाग का जलीय विश्लेषण कर देते हैं, मतलब हाइड्रोलिसिस कर देते हैं। फिर वो क्या होता है, फिर भोजन पक्वाशय में, पेंक्रियाज में पहुँचता है। वहाँ पहुँचने पर पक, पक्वाशय में जो एंजाइम होता है वो क्या करता है, एमाइलेज एंजाइम, वो क्या करता है, स्टार्च और तथा डेक्सट्रिन को माल्टोज में बदल देता है। उसके बाद भोजन कहाँ पहुँचती है, छोटी आंत पर। छोटी आंत में सुक्रेज एंजाइम होता है जो कि सुक्रोज, सुक्रोज को सुक्रोज में बदल देता है। और सुक्रोज, छोटी एंजाइम आंत में सुक्रेज एंजाइम होता है जो कि सुक्रोज को ग्लूकोज में बदल देता है। और लैक्टेज, लैक्टेज एंजाइम लैक्टोज को ग्लूकोज और ग्लैक्टोज में पहुँच में बदल देते हैं। इस प्रकार Carbohydrate ka pachan होता है, ठीक है। अब हम इसका अवशोषण देखेंगे। पाचन तो हो गया, पच गया, अब अवशोषित यानी कि रक्त में हमारे लिए कैसे यूज़फुल होता है, हम कैसे किस प्रकार उसका यूटिलाइज हमारे लिए कब कब होता है, पचने के बाद किस प्रकार उटला हम उसका यूटिलाइजेशन कर पाते हैं। तो आंतों की दीवार में, छोटी आंत की दीवार में बहुत सारे छोटे-छोटे छेद होते हैं, ठीक है, जिसको सुकांकुर कहते हैं, जो ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और गैलेक्टोज को अवशोषित कर रक्त में मिला देते हैं। यह रक्त परिभ्रमण द्वारा यकृत में पहुँच जाता है। जब रक्त हमारे शरीर में मूव करता है तो ये कहाँ पहुँचता है, ये यकृत में पहुँच जाता है। ग्लूकोज का कुछ भाग रक्त में बचता है तो उस वह ऊतकों में चला जाता है। Carbohydrate का कुछ भाग यकृत में ग्लाइकोजन में बदल जाता है तथा ग्लाइकोजन का कुछ भाग वसा में बदलकर ऊतकों में, टिश्यूज में चला जाता है। इस तरह Carbohydrate हमारे शरीर के लिए यूज़फुल हो जाता है। और जो Carbohydrate नहीं पचता है, अपचनशील Carbohydrate सेलुलोज, पेक्टिन आदि छोटे-छोटे कणों में विभक्त होकर मल द्वारा बाहर निकल जाता है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि सेलुलोज और पेक्टिन, पेक्टिन का कोई वैसा कोई पोषक मूल्य नहीं होता है, वो सिर्फ जैम जेली वगैरह बनाने के काम में आता है, तब तब हम उस जैम जेली के फॉर्म में ही उसको खाते यूज़ करते हैं, ठीक है। वैसे उसका कोई पोषक मूल्य नहीं है। और सेलुलोज क्या करता है, सेलुलोज हम साग भाजी और जो अनाज के छिलके वगैरह में प्राप्त होता है, लेकिन वो हमारे लिए आ, हमारे जो आंत होती है, छोटी आंत, वहाँ पे हमारे आंतों को संकुचन प्रदान करते हैं, ठीक है, उत्तेजित करते हैं, जिससे कि हमें कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं हो पाती है। तो ये दो जो Carbohydrate के फॉर्म्स होते हैं, सेलुलोज और पेक्टिन, ये पचते नहीं हैं और ये मल द्वारा बाहर निकल जाते हैं, ठीक है।
इस प्रकार हमने देखा कि Carbohydrate का पाचन और अवशोषण किस प्रकार होता है। अब हम देखेंगे कि Carbohydrate ki kami se कौन कौन क्या प्रॉब्लम होती है, कमी होती है तो क्या होता है। Carbohydrate ki kami से इनसे शरीर की कार्य क्षमता कम हो जाएगी, ऊर्जा नहीं होगी तो ऑब्वियसली है कि ताकत ही नहीं रहेगा तो क्या काम करेंगे, बेड पर पड़े रहेंगे। तो ऊर्जा नहीं रहेगी तो कार्य क्षमता कम हो जाती है। शरीर अधिक परिश्रम करने, अधिक परिश्रम और ठंडी जलवायु में रहने वाले व्यक्तियों को इसकी अधिक आवश्यकता होती है। इसकी कमी से संचित वसा ऊष्मा और शक्ति प्रदान करने में व्यय होती है। जो भी हम हमारे शरीर में वसा ऑब्जॉर्ब है पहले से, हमारे जो चर्बी इकट्ठी है, ठीक है, ग्लाइकोजन के रूप में, वो क्या होती है, ऊर्जा और शक्ति प्रदान करने में व्यय होने लगती है और व्यक्ति काफ़ी दुबला पतला और कमज़ोर होता है। फलस्वरूप शरीर दुबला हो जाता है, त्वचा पर क्या हो जाती है, झुर्रियाँ पड़ जाती है। इसलिए संतुलित मात्रा में Carbohydrate हमारे शरीर में जरूरी है। क्या हो जाता है, हमारे शरीर में झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, शरीर दुबला दुर्बल हो जाता है, त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ जाती है, वजन कम हो जाता है, शरीर सुस्त हो जाता है। ये किससे होता है, Carbohydrate ki kami के वजह से थकान हो जाती है, है ना। और तब इन ये सारी चीज़ें होने लगती हैं तो फिर क्या होता है, प्रोटीन से हम ऊर्जा लेने लगते हैं। तब हमारा क्या होता है, हमारा विकास रुक जाता है। जब हम प्रोटीन से ऊर्जा लेना शुरू कर कर देते हैं तो हमारा शारीरिक विकास रुक जाता है, है ना। तो ये ये सब और शरीर धीरे धीरे क्या हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। शरीर धीरे धीरे कमज़ोर हो जाता है, उसकी अधिकतम शक्ति खत्म हो जाती है और बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगी Carbohydrate की तो व्यक्ति मर जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि Carbohydrate ki kami से बहुत सारी व्यक्ति को बहुत सारी परेशानियाँ झेलनी पड़ती है, जैसे कि त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ जाएँगी, वजन कम हो जाएगा, शरीर सुस्त हो जाएगा, थक कार्य करने में थकान अनुभव होने लगेगी और प्रोटीन के माध्यम से ऊर्जा की पूर्ति होने लगेगी तो शरीर का विकास रुक जाएगा, है ना, और अंततः व्यक्ति मर भी सकता है। तो ये Carbohydrate ki kami से ये प्रॉब्लम होती है। अब Carbohydrate की अधिकता, अब कहा जाता है ना कि किसी भी चीज़ का ना अधिकता अधिक सही होती है ना उसकी कमी सही होती है, यानी कि वो संतुलित मात्रा में, संतुलन में रहना चाहिए, है ना। तो संतुलन में अब अधिकता होगी तो क्या होगा, Carbohydrate ग्लाइकोजन के रूप में मांसपेशियों तथा यकृत में जमा हो जाते हैं। तब क्या हो जाएगा, यकृत और मांसपेशियों में जमा होगा तो क्या होगा, तथा वसा में परिवर्तित होकर त्वचा के नीचे चर्बी की परत के रूप में जमा होने लगती है, जिससे क्या होता है, जिससे मोटापा बढ़ता है। तो अधिक मात्रा में भी Carbohydrate नहीं लेना चाहिए क्योंकि उससे मोटापा होता है। कम मात्रा में भी नहीं लेंगे क्योंकि कम मात्रा में लेंगे तो हमें सुस्ती आएगी, थकान होगा, झुर्रियाँ झुर्रियाँ होने लगेगी, हमारा विकास नहीं होगा क्योंकि प्रोटीन अपना काम करने लगेगा ऊर्जा देने का। तो कम मात्रा में भी नहीं लेना है, अधिक मात्रा में भी नहीं लेना है, हमें संतुलित मात्रा में लेना है। फिर क्या होते हैं, Carbohydrate की अधिकता से मसूढ़े खराब हो जाते हैं और दांतों का विघटन होने लगता है। मसूढ़े खराब होते हैं और दांत दांत भी खराब होने लगता है। फिर क्या होता है कि पाचन शक्ति खराब हो जाती है, कार्य करने की क्षमता कम हो जाती है, ठीक है। मोटापा बढ़ जाता है, मसूड़े खराब हो जाते हैं अधिकता हानि का अधिकता से, ठीक है, और दांतों का विघटन होने लगता है और क्या होती है, पाचन शक्ति खराब हो जाती है जब हम Carbohydrate का हमारे शरीर में अधिक मात्रा हो जाएगी। व्यक्ति अधिक उष्मा का, अधिक उसको गर्मी और बेचैनी होने लगती है, ठीक है, Carbohydrate की अधिकता से अधिक उष्मा का अनुभव करने लगता है। यह रक्त में अधिक ग्लाई ट्राइग्लिसराइड तथा वशीय वसा उत्पन्न करते हैं, जिससे धमनियों में भी विपरीत असर प्रभाव पड़ता है और एथेरोस्क्लेरोसिस की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। एथेरोस्क्लेरोसिस एक बीमारी है जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। यह हार्ट से हृदय से रोग जुड़ी एक बीमारी है, इसको भी आपको पढ़ना है। इसको हम आगे के क्लासेस में पूरे डिटेल से पढ़ेंगे कि एथेरोस्क्लेरोसिस क्या होता है। तो वसा की क्या होता है कि ज़्यादा मात्रा में Carbohydrate लेते हैं तो ये रक्त की रक्त में खून में ट्राइग्लिसराइड तथा वसा उत्पन्न करते हैं, जिससे कि एथेरोस्क्लेरोसिस की बीमारी उत्पन्न हो जाती है, जिससे धमनियों के स्तर में अतिरिक्त वसा जमा होते हो जाती है। फलस्वरूप रक्त का प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है और व्यक्ति को पक्षाघात भी हो जाता है, है ना। हार्ट हार्ट डिजीज से व्यक्ति पीड़ित हो जाता है, पक्षाघात हो जाता है। पक्षाघात मतलब लकवा की स्थिति हो जाती है। आमाशय पर अधिक इंसुलिन उत्पन्न करने का बोझ पड़ने लगता है, ठीक है, इंसुलिन अधिक मात्रा में बोझ बनने लगता है। फलस्वरूप रक्त में ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है और व्यक्ति क्या मधुमेह का शिकार हो जाता है तथा हाइपरग्लाइसेमिया रोग से पीड़ित होता है। व्यक्ति क्या हो जाता है, मधुमेह का शिकार हो जाएगा और मधुमेह का शिकार हो जाएगा। और एक रोग होता है हाइपरग्लाइसेमिया, इससे व्यक्ति पीड़ित हो जाता है हमारे आहार में Carbohydrate अधिक होने से। बस कार्बो Carbohydrate प्राप्ति का क्या साधन है, यह हमें कहाँ से मिलता है? तो Carbohydrate प्राप्ति के साधन को हम दो भागों में बांट कर देखते हैं। एक है शर्करा युक्त भोज्य पदार्थ और दूसरा स्टार्च युक्त, ठीक है। शर्करा युक्त यानी कि जिसमें जो मीठी अधिक होते हैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह इन सब में, जैसे खजूर हो गया, गन्ना, चुकंदर, गाजर, छुहारा, किशमिश, अंजीर, सूखे फल, साग आदि, ये शर्करा युक्त है जिसमें ज़्यादा मिठास होती है, ठीक है। ये इनमें ये ये शर्करा युक्त खाद्य पदार्थ है। दूसरा स्टार्च युक्त, जिसमें कि जो अनाजों वगैरह में पाया जाता है, इसमें अधिकतर कंदमूल, बीज, केला, लौकी, सेम, राजमा, आलू, शकरकंद, अरबी, गेहूँ, अरारोट, साबूदाना, चावल, ज्वार, बाजरा, बादाम, मतलब ये अनाज आते हैं। स्टार्च हमने आपको स्टार्च वाले जब हमने क्लासिफिकेशन वर्गीकरण पढ़ाया था तो स्टार्च बताया था ना कि स्टार्च का एक गुणधर्म होता है जिसमें कि पानी में घोलने पर क्या होता है, गर्म पानी में घोलने पर लेई जैसा जम जाता है, तो ये स्टार्च है। तो ये एक हम स्टार्च के फॉर्म में Carbohydrate का को प्राप्त करते हैं। दूसरा शर्करा यानी कि मीठे जो कि जूस वगैरह फल फल इन सब में मिलता है, तो इस रूप में हम प्राप्त करते हैं स्टार्च को। तो ये Carbohydrate की प्राप्ति के साधन है। इस, आ, इस अब मैं समझती हूँ कि आप लोग को Carbohydrate पूरा क्लियर हो गया होगा। इन दोनों चैप्टर्स को मिला के हमने सारा Carbohydrate के बारे में पढ़ लिया। हमने क्या क्या पढ़ा कि Carbohydrate क्या होता है, ठीक है, इसका संगठन क्या है यहाँ, और फिर ये हमें यहाँ के इसकी प्राप्ति के स्रोत क्या हैं, ठीक है, इसका वर्गीकरण क्या है, इसका पाचन कैसे होता है, अवशोषण कैसे होता है, इसकी कमी से क्या प्रॉब्लम होती है और इसकी अधिकता से क्या प्रॉब्लम होती है। अब नेक्स्ट क्लास में हम Carbohydrate से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन पाएंगे उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। अच्छा, एक है दैनिक आवश्यकता भी है कि Carbohydrate ki Dainik avashyakta kya होती है। Carbohydrate की जो दैनिक आवश्यकता होती है वो कुल ऊर्जा का सत्तर परसेंट है। हमने कहा था कि हमने भोजन में, अपने भोजन में साठ से सत्तर परसेंट हमारे Carbohydrate ही होता है। एक साधारण कार्य करने वाले व्यक्ति को कुल चौबीस कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसमें कार्बो जिसमें Carbohydrate सेवन सत्तर प्रतिशत ऊर्जा अर्थात एक सौ अस्सी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होना चाहिए। हमें Carbohydrate से जब किसी एक साधारण व्यक्ति को चौबीस सौ कैलोरी की आवश्यकता होगी तो उसमें ऊर्जा सेवेंटी परसेंट ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? Carbohydrate से, जो वो की क्या होगा, सोलह सौ अस्सी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होगी। एक व्यक्ति को सोलह सौ कैलोरी, सोलह सौ अस्सी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त करने के लिए चार सौ बीस ग्राम Carbohydrate प्रतिदिन भोजन में लेना चाहिए, क्योंकि एक ग्राम Carbohydrate से फोर पॉइंट टू कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। इसीलिए हमें अगर चार सौ बीस ग्राम ऊर्जा की प्राप्त कैलोरी हम ऊर्जा Carbohydrate लेंगे तो हमें सोलह सौ अस्सी यानी कि सत्तर परसेंट का हमें ऊर्जा Carbohydrate से प्राप्त होगी। धन्यवाद।